हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Note 10 Android mobile phone में आप अपने ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है जब भी हम अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं तो हमारा जो है ना ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो इस ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको जो है ना ब्लूटूथ को बंद कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती, जिसके कारण हमारे ब्लूटूथ में कनेक्टिंग की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे रीसेट सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे ऊपर reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सिस्टम, ये सॉरी आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू का ये बटन टैप करना है। आपको इस पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब <clears throat> तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे, इससे आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर में चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।